हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग अल्पाधिकार को देखेंगे, जिसे Oligopoly भी कहा जाता है, जो अपूर्ण प्रतियोगिता बाजार का एक रूप है। साथ ही साथ इसी वीडियो में हम लोग अल्पाधिकार की विशेषताओं को भी देखेंगे। अब हम लोग आज के टॉपिक की ओर चलते हैं। अल्पाधिकार ऐसा बाजार है जहां उत्पादक बहुत कम यानी कुछ ही फर्में होती है और सभी फर्में कुल पूर्ति का एक निश्चित भाग ही उत्पादित करती है। इसमें जो फर्में होती है वे सीमित संख्या में और बड़ी होती है और क्रेताओं की संख्या अधिक होती है। अब हम लोग अल्पाधिकार के विशेषता को देख लेते हैं, जिसमें फर्स्ट है गैर कीमत प्रतियोगिता। अल्पाधिकार में उत्पादक अपनी वस्तुओं को अधिक संख्या में बेचने के लिए तरह तरह का स्कीम या ऑफर जनता को देते हैं, जैसे सर्विसेज प्रोवाइड करना, ट्वेंटी परसेंट या थर्टी परसेंट का डिस्काउंट देना, जिससे कस्टमर उसके उत्पाद की ओर आकर्षित हो। नेक्स्ट है फर्मों के प्रवेश पर बाधाएं। इसमें फर्में जो होती है काफ़ी बड़ी होती है, जिससे उसमें पूंजी की अत्यधिक आवश्यकता होती है। इस कारण छोटे मोटे फर्म इसमें इंटर नहीं कर सकते, जैसे ऑटोमोबाइल, सीमेंट। नेक्स्ट है फर्मों के बीच प्रतिस्पर्धा। अल्पाधिकार में फर्मों के बीच अपने उत्पाद को बेचने के लिए प्रतिस्पर्धा होती है। नेक्स्ट है व्यापार गुटों का निर्माण। अल्पाधिकार में फर्में आपस में गुट का निर्माण कर लेती है और गुट बनाने के बाद एक लीडर का चुनाव करते हैं और लीडर जो कीमत डिसाइड करती है उसी कीमत पर सभी फर्मों को वस्तुओं को बेचना होता है। नेक्स्ट है वस्तु की प्रकृति। अल्पाधिकार में वस्तुएं समान या अलग हो सकती है। नेक्स्ट है विक्रेताओं की संख्या सीमित। अल्पाधिकार में विक्रेताओं की संख्या कम और क्रेताओं की संख्या अधिक होती है। नेक्स्ट है कीमत तथा मात्रा निर्धारण हेतु फर्मों में आत्मनिर्भरता। अल्पाधिकार में कीमत तथा मात्रा निर्धारण हेतु फर्मों में आत्मनिर्भरता होती है, अर्थात कोई भी फर्म कीमत और उत्पादन के बारे में कोई भी निर्णय विरोधी फर्मों की प्रतिक्रिया को ध्यान में रखकर करती है। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। यदि मेरा वीडियो आपका अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।